साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। पिछड़े और दलित वर्ग के वो लोग जिन्होंने उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार दोबारा बनाने में मदद की, ऐसे लोगों को पीएम मोदी और योगी आदित्यनाथ अपने ढंग से शुक्रिया अदा कर रहे हैं। लेटरल एंट्री शब्द तो आपने सुना होगा, मेरे शब्दों में कहा जाए तो वो चोर दरवाजा है, बैकडोर से एंट्री है। उस लेटरल एंट्री में आने वाले लोगों की पहली योग्यता है कि उनको संघी माइंडसेट का होना चाहिए। तो अभी तक तो मोदी सरकार बिना आईएएस की परीक्षा उत्तीर्ण किए ही लोगों को आईएएस बनवा रहे थे। इसके बाद खबर आई चुनाव के दौरान कि अब पीसीएस भी ऐसे बनाए जाएंगे उत्तर प्रदेश में, लेकिन चुनाव का समय था तो उसका खंडन कर दिया गया। लेकिन UGC यानी कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की तरफ से अब खबर आ रही है कि प्रोफेसर्स भी अब लेटरल एंट्री के माध्यम से बनाए जाएंगे। ये खबर उन लोगों के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है जो निम्न या मध्यम आय वर्ग से आते हैं, इसलिए क्योंकि धन्ना सेठों के बच्चे प्रोफेसर अमूमन बनना नहीं पसंद करते। इस निम्न और मध्यम आय वर्ग से आने वाले लोगों के घरों के बच्चे ही प्रोफेसर बनने की तरफ रुझान रखते हैं और इसके लिए कड़ी मेहनत करते हैं, पीएचडी और नेट क्वालिफाई करते हैं। लेकिन UGC के चेयरमैन एम जगदीश कुमार, नाम याद है ना आपको, जेएनयू के अंदर संघी मानसिकता घोलने के इनके ऊपर आरोप लगे थे। जेएनयू के अंदर इन्होंने सेना का टैंक तक रखवा दिया था। वही एम जगदीश कुमार UGC के चेयरमैन बनते हैं, ज्यादा समय नहीं बीतता है और वो professor, assistant professor, associate professor के पदों के लिए लेटरल एंट्री यानी कि चोर दरवाजे से एंट्री का प्रस्ताव ले आते हैं। उसमें यह भी बात जोड़ते हैं कि अब पीएचडी और नेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके पीछे आपने तर्क दिया कि UGC अब इंडस्ट्री एक्सपर्ट और प्रोफेशनल्स को उच्च शिक्षण संस्थानों में फैकल्टी बनने का अवसर देंगे, लेकिन आपकी नीयत में खोट है। इसलिए यह बात कह रहा हूं क्योंकि जब आपने आईएएस यानी कि ज्वाइंट सेक्रेटरी बनवाए थे बिना परीक्षा पास किए, डायरेक्टर बनवाए थे, डिप्टी सेक्रेटरी बनवाए थे, तब भी आपने बात यही कही थी कि हम ब्यूरोक्रेसी में सुधार करना चाहते हैं। लेकिन सुधार के नाम पर आप एक ही माइंडसेट के, एक ही विचारधारा के, सरकार के प्रति वफादारी रखने वाले लोगों को जब भर लेते हैं, उसमें भी एक खास जाति विशेष के लोगों का ख्याल रखा जाता है, तो ये सारे जो आपके वादे हैं वो खोखले साबित होते हैं। हालांकि आप तर्क ये भी देते हैं कि केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपतियों की मीटिंग में यह प्रस्ताव रखा गया था और सबने माना कि अच्छा कदम है। मानना ही पड़ेगा वैसे तो ज्यादातर कुलपति आपके ही माइंडसेट के हैं, जो इक्का दुक्का इधर उधर बचे भी हैं उनकी भी मजबूरी है कि वो माने, या दूसरे तरफ से देखें तो पिछड़े और दलित वर्ग के जो कुलपति बनाए भी जा रहे हैं इस समय, उनकी विचारधारा पूरी टटोल करके कि कहीं ऐसा ना हो कि कुलपति बनने के बाद अपने वर्गों के बच्चों का ख्याल रखने लगे। खैर, जगदीश कुमार जी इस मामले में उत्तर प्रदेश सरकार के डिप्टी सीएम और उच्च शिक्षा मंत्री दिनेश शर्मा जी से पीछे रह गए। दिनेश शर्मा जी उच्च शिक्षा मंत्री रहते हुए ये काम उत्तर प्रदेश में काफी पहले कर चुके हैं। उन्होंने इसको लेटरल एंट्री नाम भले ही नहीं दिया था, लेकिन वो भी बिना पीएचडी, बिना नेट, बिना उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की परीक्षा पास किए तमाम सारे अपने सजातीय लोगों को प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर बना चुके थे। लॉजिक ये दिया गया था कि ये तमाम सारे लोग पहले से कॉलेजों में पढ़ा रहे हैं, उनको हम नियमित कर रहे हैं। नियमित करने वालों की सूची जब नेशनल जनमत ने देखी थी तो उसमें भी कुछ खास जाति विशेष के लोगों को लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा था। दिनेश शर्मा जी ने एक काम ऐसा नहीं किया, उच्च शिक्षा मंत्री रहते हुए तमाम ऐसे काम किए जिससे सीधे-सीधे उनकी जाति के शिक्षक लाभान्वित हो। तो जगदीश कुमार जी यहां पीछे रह गए। हालांकि नेशनल जनमत ये बात बखूबी जानता है कि पिछड़े और दलित वर्ग के लोगों को प्रोफेसर्स और सरकारी वकीलों की नियुक्ति में हो रहे जातिवाद से कोई विशेष मतलब नहीं है, क्योंकि उनके लिए हिस्सेदारी का मतलब है कि मेरी जाति के विधायक कितने हो गए और मेरी जाति के DM कितने हो गए। भले ही ये दोनों लोग उनके काम ना आए, लेकिन उनके लिए हिस्सेदारी का मतलब इन्हीं दोनों की संख्या पर निर्भर है। लेकिन नेशनल जनमत जानता है कि सबसे ज्यादा ध्यान संघ का, भारतीय जनता पार्टी का शैक्षणिक संस्थानों पर ही क्यों रहता है। आपको भी समझाने की एक नाकाम कोशिश करता हूं। दरअसल प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर या एसोसिएट प्रोफेसर, ये ऐसे पद हैं जो अपने सेवा काल में हजारों लाखों छात्रों का भविष्य तय करते हैं, उनको परीक्षाओं में अंक देते हैं। प्रैक्टिकल में तो ज्यादातर जगह जातिवार माइंडसेट के हिसाब से खेल किया जाता है। इसके अलावा अपने अंडर में तमाम बच्चों को पीएचडी करवाते हैं और पीएचडी करने के दौरान खबरें आती हैं कि पिछड़े दलित वर्ग के बच्चों से अपने घर की सब्जियां मंगवाई जा रही हैं, पानी भी भरवाया जा रहा है। सब ऐसा नहीं करते, लेकिन जाति के माइंडसेट के तमाम लोग ऐसा करते हैं। इसके अलावा अगर वो प्रोफेसर किसी अच्छे विश्वविद्यालय के हुए और सीनियर हो गए तो वो लोक सेवा आयोग और संघ लोक सेवा आयोग में भी इंटरव्यू के लिए बैठते हैं, मतलब पीसीएस और आईएएस भी बनवाते हैं। मगर अफसोस, वंचित तबके के लोगों का बैकवर्ड माइंडसेट देखिए, वो अभी तक प्रोफेसर्स, वकील और अच्छे पत्रकारों का महत्व ही नहीं समझ पाए। एक और खबर सामने आई है कि अब Btech और बीई यानी कि बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग करने के लिए JEE MENS परीक्षा उत्तीर्ण नहीं करनी पड़ेगी। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी कि एआईसीटीई के सलाहकार डॉक्टर रमेश उन्नीकृष्णन की तरफ से यह खबर आई है कि अब इन दोनों ही कोर्सेज में दूसरे वर्ष से लेटरल एंट्री से दाखिले की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। सरकारें जो परीक्षाएं करवाती हैं उन परीक्षाओं के माध्यम से छात्रों को या प्रोफेसरों को ना लेकर के लेटरल एंट्री के माध्यम से कराया जाना निश्चित तौर पर एक साजिश की तरफ इशारा करता है। अभी तक जुडिशरी एक ऐसा क्षेत्र था जहां पर दूसरे तरह की लेटरल एंट्री थी। खास वर्ग, जाति और परिवार के लोग ही अभी तक जुडिशरी में न्यायाधीश बन रहे थे। लोअर जुडिशरी में आपको जज बनने के लिए पीसीएसजे की परीक्षा पास करनी पड़ती है, लेकिन हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए आपको कोई परीक्षा पास नहीं करनी पड़ती। वो दूसरे तरह की लेटरल एंट्री है, दूसरे तरह का कॉलेजियम है। यहां पर लेटरल एंट्री के नाम पर दूसरे तरह का कॉलेजियम सेट करना पड़ रहा है। आप बातें तो बहुत अच्छी बताते हैं कि हम इस वजह से ये कर रहे हैं, लेकिन आपकी नीयत पर संदेह इसलिए उठता है कि अभी तक जहां जहां आपने चोर दरवाजे की लेटरल एंट्री की व्यवस्था की, वहां पर एक खास जाति और विचारधारा के लोगों को भरने का काम किया। आरक्षण को लगभग खात्मे की स्थिति पर लाने के बावजूद पिछड़े और दलित वर्ग के जिन लोगों ने इस बार भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश में वोट दिया था, ये उनके लिए रिटर्न गिफ्ट की तरह है। योगी सरकार पुलिसकर्मियों को पहले ही 50 साल में सेवानिवृत्त करने की रणनीति बनाने के बाद अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के रिजल्ट में तकरीबन आरक्षण खत्म कर चुके थे। अब ये मोदी जी की तरफ से रिटर्न गिफ्ट आया है। राष्ट्रवाद और हिंदुत्व का मजा लेते हुए एक जाति और वर्ग विशेष के लोगों को टाइट करके रखने के चक्कर में अपने बच्चों का भविष्य बर्बाद करते रहिए। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।